O Tere Ek Hello.
So hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कुछ इस तरीके की ट्रेंडिंग रील्स वीडियो एडिट करने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर इस वाले वीडियो को हम Alight Motion से एडिट करने वाले हैं। और दोस्तों इस वाले वीडियो को अगर आप बनाना चाहते हो तो Kinemaster से भी आप बना सकते हो। तो अगर आपको Kinemaster से बनाना है तो उसका मैंने अलग से वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वाले वीडियो को देख के आप Kinemaster से भी आप बना सकते हैं। अगर आप Alight Motion से बनाना चाहते हैं तो इस वाले वीडियो को आप देख लीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले इस वाले वीडियो को एडिट करने के लिए आपको अपने mobile फ़ोन में Alight Motion Application को ओपन कर देना है। Alight Motion को ओपन करने के बाद प्लस के आइकन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पर नाइन इंटू सिक्सटीन का एक नया प्रोजेक्ट ओपन कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपने प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको मेरे कुछ materials मिलेंगे, उसमें से आपको ऑडियो पे जाके जो मैंने ऑडियो साउंड दिया है उसको यहाँ पर ऐड कर देना है और materials का लिंक आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो उस इस वाले ऑडियो को ऐड करने के बाद फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक करिए, मीडिया पे जाइए। अब दोस्तों जिस भी फोटो पे आप ये वाला वीडियो एडिट करना चाहते हैं उस वाली फ़ोटो को आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो फोटो को ऐड करने के बाद यहाँ पे ऊपर की तरफ प्लस के आइकन पे आप क्लिक कीजिए, फोटो ऐड हो जाएगी। इसके बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पे जाइए, यहाँ से तीसरे नंबर के स्केल के ऑप्शन पे जाइए। अब दोस्तों आपको स्केल को बढ़ा के फोटो को पूरी फ्रेम में अच्छे से इस तरह से सेट कर लीजिए। फिर यहाँ पे पोजीशन के ऑप्शन पे जाइए और अच्छे से पोजीशन को सेट कर लीजिए फोटो की। फिर यहाँ से बैक वाले बटन पर आप क्लिक कर लीजिए। ओके, यहाँ पर ऊपर से बैक कीजिए। इसके बाद आपको इस वाले फोटो को एकदम लास्ट वाले पॉइंट पे ना इस वाले बटन पे क्लिक कर देना है, तो फोटो आपको पूरी वीडियो में ऐड हो जाएगी। अब यहाँ पे इफेक्ट के इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है, यहाँ पे मैट मास्क की पे जाना है और यहाँ से विग्नेट को आपने सेलेक्ट करना है और स्टैंडर्ड सेटिंग रख देना है। अब यहाँ पे इसके राउंडनेस पे आपको आना है और इसको आपने कम कर देना है, ठीक है। आपको अपने फ़ोटो के हिसाब से कम करना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे ज़ीरो कर लिया है। आपको अपने फ़ोटो में जितना आप इस ब्लैक कलर डालना चाहते हैं उतना आपको राउंडनेस दे देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस तरह अच्छे से आप एडजस्ट कर लीजिएगा अपने फ़ोटो के हिसाब से। इसके बाद यहाँ से आपने बैक आ जाना है। इसके बाद यहाँ से आपको वीडियो के स्टार्ट वाले पॉइंट पे जाना है। अब यहाँ से आप बैक आइए एक बार। इसके बाद प्लस के आइकन पे क्लिक कर लीजिए। अब दोस्तों मीडिया पे जाइए और मैंने materials में थे एक इमेज दी है, उस वाले इमेज को यहाँ पर आपने सेट कर देना है। ओके, तो आपको यहाँ पर ये वाली इमेज मिली होगी, इसको आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए। ऐड करने के बाद आपको ब्लेंडिंग ओपेसिटी पे जाना है, लाइटन पे जाना है और स्क्रीन कर देना है। अब इस वाले इमेज को भी एकदम लास्ट वाले पॉइंट पे जाके इस वाले बटन पे क्लिक करके इमेज को पूरी वीडियो में ऐड कर देना है। फिर से अपने स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना है। अब सॉन्ग को प्ले कर देना है और सॉन्ग में जहाँ पे हेलो बोलता है वहाँ पर रुकना है। ओके, इसके बाद यहाँ पे रुकने के बाद जहाँ पे हेलो बोलता है वहाँ पे रुकने के बाद प्लस के आइकन पे आप क्लिक करेंगे। फिर से आपको मीडिया पे जाना है और मैंने जो materials में दो अलग अलग टेक्स्ट पीएनजी दी है उसमें जो हेलो वाली पीएनजी है उस वाली पीएनजी को आपने यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। तो हेलो वाली जो मैसेज बॉक्स की जो पीएनजी आपको मिली होगी उसको आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए।
इसको यहाँ पे ऐड करने के बाद अब आपको यहाँ से इस वाली इमेज को पूरी वीडियो में इस तरह से आगे तक ले लेना है। इसी इमेज पे आपने रहना है। ओके, स्टार्ट वाले पॉइंट पे आ जाना इस इमेज के। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पे जाना है, फिर स्केल के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से इसकी साइज़ को आपको कम कर देना है। जितनी भी साइज़ आप रखना चाहते हैं उतनी साइज़ यहाँ पे इसकी आप रख दीजिए। मैसेज बॉक्स की साइज़ आप जितना रखना चाहते हैं उतनी आप यहाँ पे सेट कर लीजिए और जो भी आप सेट करेंगे उसको आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे छः सौ चालीस से आपके जितने भी होंगे वो आपने याद रखना है, ठीक है। फिर यहाँ पे पोजीशन के ऑप्शन पर जाना है, अच्छे से पोजीशन को सेट कर देना है। तो आप अपनी वीडियो में जहाँ पर भी इस वाले मैसेज बॉक्स को रखना चाहते हैं वहाँ पर सेट कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको स्टार्ट इस वाली इमेज के स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है, जहाँ पे इमेज स्टार्ट होती है वहाँ पे। यहाँ पे आने के बाद आपको फिर से स्केल के ऑप्शन पे जाना है। अब यहाँ पर देखिए इसकी जो 640 है आपके जितने भी वो आपने याद रखने हैं। फिर यहाँ पे प्लस के आइकन पे आपने या तो फिर इसको पहले छोटा कर लीजिए, ओके, इस तरीके से छोटा कर लीजिए। फिर यहाँ पर प्लस के आइकन पे आप क्लिक कर लीजिए, ठीक है। स्टार्ट वाले पॉइंट पे रहिए, अब प्लस के आइकन पे आप क्लिक कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ से जितने भी है उससे तीन पॉइंट आपने आगे आना है, ठीक है। तीन पॉइंट आगे आने के बाद अब आपको जितने पहले था, जैसे कि मेरा 640 था, आपका जितना भी होगा यहाँ पे वो आपने कर देना है। जैसे कि मेरा छः सौ छः सौ चालीस था तो मैं इसको 640 कर लूँगा, ओके। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से इसकी साइज़ को आपने बढ़ा देना है। तो इसको इतना बढ़ाने के बाद अब आपको यहाँ से आपको आगे आ जाना है और जहाँ से आप सॉन्ग की दूसरी जो वाली जो पीएनजी है मैसेज बॉक्स जहाँ से आप ऐड करना चाहते हैं वहाँ पे रुक जाना है। इसके बाद यहाँ पे इसी लेयर पे रहना है, ओके। फिर यहाँ से पोजीशन के ऑप्शन पे जाना है। तो यहाँ पर आपने प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये जितना भी सेकंड है उससे एक सेकंड आपने आगे जाना है। तो यहाँ पर जितना है उसको आप देख लीजिए, मैं पाँच अठारह है तो मैं छः अठारह तक आगे जाऊँगा, ठीक है। आपको भी अपने जो भी वीडियो है उसके हिसाब से एक सेकंड तक आगे आ जाइए इस तरीके से। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से नीचे की तरफ स्लाइड करना है, ठीक है। ये आप ऊपर की तरफ नहीं, नीचे की तरफ आपको स्लाइड कर देना है। तो इसको हम इस तरीके से स्लाइड कर लेंगे। तो जितना भी आप नीचे लेना चाहते हैं उतना भी इसको स्लाइड कर लीजिए। और ये इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको अच्छे से सेट कर देना है। इसके बाद आपको ये देखिए दोनों जो हमने डायमंड ऐड किए, ठीक है, दोनों की फ्रेम के बीच में आना है। फिर यहाँ पे आपको ये कर्व के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से ये वाला कर्व आपने लेना है और इसको आपको इस तरीके से दोनों डॉट को मिला देना है। तो इसको इस तरीके से मिलाने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें दूसरी वाली जो फ्रेम है उसको यहाँ पे ऐड करना है, ठीक है, मैसेज बॉक्स। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा आप आगे आ जाइए, जहाँ से नीचे जाता है वहाँ फर्स्ट जो ये डॉट है वहाँ पे रुकना है। फर्स्ट वाले डॉट पे आने के बाद यहाँ से आपको बैक वाले बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। थोड़ा सा आगे आना है एक पॉइंट, ठीक है। मेरा पाँच अठारह पे था, पाँच बीस पे मैं आया हूँ, आपको इस तरीके से आगे आ जाना है। फिर प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना है, मीडिया पे जाना है और दूसरा वाला जो मैंने मैसेज बॉक्स दिया है उसको यहाँ पर आपने ऐड कर देना है। तो दूसरे मैसेज बॉक्स को ऐड कीजिए, फिर मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पे जाइए, स्केल के ऑप्शन पे जाइए और आपने जो फर्स्ट वाले मैसेज बॉक्स का साइज़ रखा था वही साइज़ इसका रख देना है। जैसे कि मेरा फर्स्ट वाला 640 का था तो मैं इसको 640 का कर दूंगा, आपको अपने हिसाब से जितना रखा था उतना कर देना है। इसके बाद आपको पोजीशन के ऑप्शन पे जाना है और इसकी पोजीशन को आपको जो फर्स्ट वाला मैसेज बॉक्स जहाँ पे था वहाँ पर रख देना है, ओके। तो इस तरीके से रख दीजिए, इसको थोड़ा सा अब आगे लेके आइए और अभी इसको अच्छे से सेट कर लीजिए।
इसके बाद आपको इस वाली इमेज को पूरी वीडियो में ऐड करना है, तो वीडियो के एंड वाले पॉइंट पे आपको आ जाना है, यहाँ से बैक आना है और इस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको इस वाले मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पर जाके स्केल के जाके इस वाले इमेज की स्केल को भी आपने इस तरह से कम कर देना है। कम करने के बाद इस वाले इमेज के स्टार्ट वाले पॉइंट पे आना है, जहाँ से ये वाली इमेज आपने ऐड करी उस वाले पॉइंट पे। यहाँ पे आने के बाद आपको एक प्लस का आइकन ऐड कर देना है। फिर यहाँ से आपको तीन पॉइंट आगे आना है और फिर अब आपको स्केल के ऑप्शन पे जो है वहीं पे रह के इसकी स्केल को आपने बढ़ाना है जितने की आपकी ओरिजिनल साइज थी, मतलब कि 640 की साइज, ठीक है। मेरी 640 की है, आपकी जो भी होगी उतनी आपने कर देनी है। और जैसे इतना आप कर लोगे आपकी ये वाली वीडियो बन के तैयार हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इसका थोड़ा सा मैं प्रीव्यू आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे कुछ इस तरीके से आपकी ये वाली वीडियो बन के तैयार हो जाएगी। फर्स्ट वाला जहाँ पे इमेज ऐड किया यहाँ पे इस तरीके से पॉप होके आएगा, फिर यहाँ से नीचे स्लाइड होगा और दूसरी इमेज यहाँ पे इस तरह से आ जाएगी। अब आपको वीडियो को एक्सपोर्ट कर देना है। जैसे एक्सपोर्ट करोगी वीडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज की हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। तो वीडियो अगर पसंद आए हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से करें।